एक फिल्म को हिट करवाने के लिए उसका प्रमोशन बहुत जरूरी है एक समय था जब फिल्मों के प्रमोशन पोस्टर्स के द्वारा सबसे ज़्यादा होते थे जगा जगा पर बड़े बड़े होल्डिंग्स लगवाये जाते थे लेकिन आज के समय में साउथ से लेकर बॉलिवोड जगत के स्टार्ज अपनी फिल्मों के प्रमोशन के लिए तरह तरह के इवंट में हिस्सा लेते हैं जिसके लिए पानी की तरह पैसा बहाया जाता है हैरानी तो तब होती है जब फिल्मों को हिट करवाने के लिए मेकर्स सारी सीमाएं लांग जाते हैं 28 साल पहले रिलीज हुई फिल्म क्रिमिनल के समय भी मेकर्स ने प्रोमोशन में सारी हदे पार कर दी थी आईए आपको इसके बारे में बताते हैं दर असल साल 1994 में फिल्म क्रिमिनल रिलीज हुई थी जिसमें मनीशा कोईराला ने एहम किरदार निभाया था मनीशा कोईराला के अलावा नागारजुन, राम्या कृष्णन और जौनी लीवर समेथ कई और कलाकार थे इस फिल्म का निर्देशन महेज भट ने किया था और प्रोडियूसर मुकेज भट थे लेकिन इस फिल्म को हिट करवाने के लिए मेकर्स ने एक बहुत बड़ा जूट बोला था जिसमें फैंस फस कर रह गये थे इस फिल्म के प्रमोशन के लिए मनीशा कोईराला के निधन की ख़बर को आग की तरफ फैलाया गया था हुआ यूँ था कि मेकर्स चाहते थे कि इस फिल्म के बारे में हर किसी को पता हो और इसी वज़ा से उन्होंने फिल्म की लीड एक्ट्रेस मनीशा की फेक मौथ की ख़बर फैलाने का फैसला किया ऐसा इसलिए भी किया गया क्योंकि फिल्म में मनीशा के किरदार की मौथ हो जाती है और इस प्रमोशन को उसी से जोड़ा गया था हाला कि इस ख़बर को सिर्फ फैन्स ही नहीं बलकि कई सेलेबरिटी ने भी सच मान लिया था और फिर मनुरंजन जगत में मनीशा कोईराला की निधन पर शोग जताया गया मेकर्स का दाउं उन्ही पर उल्टा पड़ गया जब लोगों को पता चला कि मनीशा कोईराला की मौत की ख़बर जूठी है तो हर कोई भड़त गया लोगों ने फिल्म को घटिया बताया और मेकर्स को खूब खरी खोटी सुनाई क्रिमनल हॉलिवुड फिल्म दा फुगेटिव का हिंदी रीमेक थी फिल्म की कहानी एक ऐसे डॉक्टर की थी जिस पर उसकी पत्नी की हत्या का आरोप लगता है कुछ साल बाद निर्दोश साबित होने पर वा दोबारा शादी कर लेता है मेकर्स के इतने बड़े जूट का असर फिल्म के कलेक्शन पर भी हुआ घरेलू बॉक्स ओफिस पर फिल्म बहुत ज़्यादा कमाल नहीं दिखा पाई लेकिन विदेशों में इस फिल्म ने अच्छी खासी कमाई की थी दोस्तों बॉलीवुड से जुड़ी ताजा खबरें और लेटिस्ट अपडेट को तुरन पाने के लिए इस चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और अंत में सिर्फ एक बात आप से मिलना जरूरी नहीं आप सभी का होना जरूरी है मैं आशागरता हूँ आप सभी स्वस्त और सुरक्षित होंगे धन्यवाद